बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान राज रसिक प्राण प्रियतम हृदयेश्वर आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। एक सौ अड़सठवां दिन श्री बीतक साहिब चर्चा, दौड़ेंगे आप अपनी आए मिले आखर। ये देखिए दौड़ कैसे लगाएंगे, दौड़ेंगे आप अपनी आए मिले आखर। कौन सा ये प्रसंग है? तब साथ सबको होवेगी खबर, ये वाली चौपाई है। कब सुंदर साथ को खबर होगी और कौन दौड़ेंगे, कैसे दौड़ेंगे, आखिर में कौन मिल जाएंगे। ये देखिए सब साथ इधर मिलते जा रहे हैं। एक एक डिटेलिंग पे ध्यान दीजिएगा सुंदर साथ जी। टाइम नहीं था अभी इन सुंदर साथ जी के पास, very less time, he is out of station, वहां पे कॉल भी करना अलाउड नहीं है अभी फिलहाल। पर एक एक एलिमेंट यदि आप देखें कहाँ कहाँ से उठा उठा के लाके ये यहाँ पे रखते हैं, पूरा घर, पूरा स्टॉल, पूरी दुकान बना देते हैं। एक एक घास का पत्ता उठा उठा के लगाते हैं। सुंदर साथ जी हैरान रह जाती हूँ मैं देखकर, कहाँ से पहाड़, कौन से झरने, कौन सी पाती, एक एक चीज पे ध्यान दीजिएगा। दो पातियां भी लिखी गई थी अभी, एक एक पत्ते को जब चुन चुन के लगाया जाता है ना, भावों से भरी हुई सारी सेवाओं के चरणों में सभी सुंदर साथ जो सेवा कर रहे हैं, झोंक कर स्वयं को सेवा कर रहे हैं, सहयोगिता भी ऐसे ही बन रही है। नाम लेना अलाउड नहीं है, पर आप सब समझते हैं सुंदर साथ जी कौन सेवा कर रहे हैं। आप सबके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। आइए चलते हैं अति सुंदर वाणी गायन हमारी प्यारी सखी शिवानी जी के मुख से। प्रणाम जी, प्रणाम जी,
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
शुरू। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय। बोलिए श्री सतगुरु महाराज की जय। अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार हो, रूहें बैठी बारे हजार। उतरी कदर में, उतरी लैलत कदर में, खेल देखन तीन तकरा अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार हो, रूहें बैठी बारे हजार। साहिब बैठे तखत पर, साहिब साहिब बैठे तखत पर, खेलावत कर प्यार, ऐसी हासी परामोसी की, ऐसी हासी परामोसी की, कबू देखी ना बेशुमार। अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार हो, रूहें बैठी बारे हजार। ऐसा है देखा हक का, ऐसा है देखा हक का, तो भी लगे ना कलेजे घाव। ऐसा है देखा हक का, तो भी लगे ना कलेजे घाव। ऐसी रब रमूज़े सुन के, ऐसी रब रमूज़े सुन के, हाय हाय उड़त नहीं अरवाहें। अब देखो अंदर रश के रूहें बैठी बारे हजार। हो रूहें बैठी बारे हजार। ए सुख जरा याद ना वही, ए सुख जरा याद ना वही, याद ना एक एहसान। हो याद ना एक एहसान। हक देत याद कई विध सो, हक देत याद कई विध सो। हाय हाय नींद निदा अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार। हो रूहें बैठी बारे हजार। श्री महामती कहे मोमिनो, ए देखो हक की, हक की मेहर, जो एक एहसान हक का लीजिए, जो एक एहसान हक का लीजिए, तो चौदह तबक लगे जहर। अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार। हो रूहें बैठी बारे हजार। उतरी लैलत कदर में, उतरी लत कदर में खेल देखन तीन तक अब देखो अंदर अरश के रूहें बैठी बारे हजार। हो रूहें बैठी बारे हजार। बोलिए Shri Prannath प्यारे की जय, बोलिए श्री धाम के धनी की जय। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। बहुत सुंदर, बहुत मीठा, अति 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 सुंदर। धनी की बहुत मेहर आपके कंठ पे भी बरसती है और इस हृदय पे भी। जरूर गाते रहिए, सुंदर साथ को, पिया जी को ऐसे ही रिझाते रहिए और आते रहिए। प्रणाम जी, प्रणाम प्रणाम।
प्रणाम जी।
आइए सुंदर साथ जी, अब हम चलते हैं अति सुंदर श्री बीतक साहब के प्रसंग की ओर। इतना कुछ, इतने खजाने महामती जी की वाणी में से, स्वामी जी के टीका में से निकलते आ रहे हैं। सुंदर साथ जी, समय कहाँ से खोजा जाए जब वो दिए जाएं, जब सब सुंदर साथ के साथ उनको बांटा जा सके, ये समझ में नहीं आ रही। ऐसा लगता है जीवन पहले ही ना चला जाए, ये बात किसी ना किसी तक तो पहुंच जानी चाहिए। अगर मैं नहीं तो कोई और, स्वामी जी तो बता ही चुके हैं पहले से, पर सुंदर साथ तक ये बात पहुंचने से रह ना जाए। तो कोशिश करूंगी, और समय यहाँ में से, यहाँ से निकल नहीं पा रहा सुंदर साथ जी, नहीं तो कुछ ना कुछ करके किसी एक दिन शाम को निकाला जा सकता, पर ऐसा हो नहीं पा रहा। तो कोशिश करूंगी सिंधी में ही ये सब कुछ पिरोने की, धनी जी की मेहर से अपने आप वो करेंगे। आइए अभी बीतक साहब के प्रसंग की ओर चलते हैं। कल मेरे ध्यान से ही निकल गया कि हम तो विरहा कर रहे थे और एक प्रकार का विशेष विरहा रह गया, पर वो भी धनी जी की मेहर से हुआ क्योंकि उनमें और बहुत कुछ देना था पिया जी ने। आइए अभी बीतक साहब की ओर चलते हैं। अति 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 सुंदर टीका, पूरा जीवन खत्म हो जाए तब भी सुंदर साथ जी इनमें से खजाने निकलने कम नहीं होंगे। आइए चलते हैं। और आज सुंदर साथ जी बीतक साहब से रिलेटेड भी कुछ आ रहा है। बहुत सुंदर प्रसंग मिला जो कि श्री Krishna त्रिधा लीला से भी रिलेटेड है, बीतक साहब से भी रिलेटेड है। सिंधी में से निकला तो विरहा, पर वो कब बीतक से और श्री Krishna त्रिधा लीला से जाके जुड़ गया पता ही नहीं लगा। कोशिश करेंगे आज उनको भी थोड़ा सा टच कर पाए।
चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा Shri Prannath, सखी जीवन हमारो वे। श्री महामती कहे साथ जी, भया चचा का वखत। अब तुम सुनियो चित्त दे, लाल गया बैठे इन तखत, लाल गया बैठे इन तखत। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। आज मैं जा रही थी पीछे की सूरत में क्या क्या हुआ था, उसके बाद क्या क्या हुआ, क्योंकि रिवीजन करनी है हमने एक दिन। अति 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 सुंदर सुंदर साथ जी, इतना कुछ पिया ने दे दिया है श्री बीतक साहब में भी। स्वयं पर जो उतारने के प्रसंग है ना सुंदर साथ जी, वो सारे बीतक साहब में अति सुंदरता से दिए गए। अब कतेब पक्ष की ओर हम चलना शुरू हो चुके हैं। तो क्या कहते हैं, ला तो नाही को कया इला तो है हक, ए अक्षर अक्षरातीत की बात बड़ी बुजरक, ए तो श्री देवचंद्र जी कही कहाँ से आए तुम, दूसरा तो कोई है ही नहीं, इनका कौन दावा करे बिना हम, हमारे बिना, हमारे पिया जी के बिना संदेश भी वहां से कौन ला सकता है। संदेश वाहक में भी अपनी शक्ति डालकर भेज देते हैं सुंदर साथ जी। जोश धनी धाम उनमें भी साथ में आते हैं। तो इसमें बहुत सुंदर बताया गया कि श्यामा जी अरब में नहीं उतरी थी। तहकीक हमारे कासिद, हम वास्ते ल्याए कलाम, सब खबर हमारी होएगी, ल्याए Mohammad अले सलाम। निश्चित रूप से अक्षर की आत्मा ही Mohammad साहब के रूप में अल्लाह का संदेश लेकर आई। कौन नहीं जानता, हर सुंदर साथ जानता है कि Mohammad साहब के अंदर कौन कौन सी शक्तियां थी। अक्षर ब्रह्म जी की आत्मा, धनी जी का जोश, यहीं का तन, यहीं का कोई जीव रहा होगा उत्तम जरूर। वह संदेश ना तो पिया जी का आवेश उनके अंदर था और ना ही कोई और आत्म उनके अंदर थी। वह संदेश हमारे लिए है।
सब खबर हमारी होएगी। Quran में बहुत सारी बातें हमारे बारे में लिखी गई हैं, रूहों के बारे में, अंगनाओं के बारे में लिखी गई हैं। निश्चित रूप से उसमें हमारे परम धाम की साक्षियां भी दी गई हैं, कैसे अल्लाह ताला से बातें की, श्री Rajji के बारे में सब कुछ लिखा गया, कैसे इत्रे हिना की खुशबू आ रही थी और कैसे हरा रंग मस्जिदों में भी प्रखर रूप से सामने आता है, मुख्य रूप से क्योंकि सात वनों की शोभा जाते जाते चांदनी चौक में से वो देखते हुए ही गए हैं सुंदर साथ जी। यद्यपि Quran में शरीयत और तरीकत का ज्ञान विशेषकर है, शरीयत, तरीकत, हकीकत और मारिफत होती हैं सुंदर साथ जी। शरीयत होता है कर्म कांड की भक्ति, जो नए पहली बार सुन रहे हो, कर्म कांड की भक्ति यानी ऊपर ऊपर से कर लेना, आरती, भोग, पूजा मैं और माथा टेकना, और बल्कि ये भी नहीं, इससे भी ज्यादा धागे बांध के आना पेड़ों पर, पत्थरों की, नदियों की, इन सब की पूजा करना शरीयत की बंदगी में आता है। उसके बाद तरीकत की बंदगी होती है सुंदर साथ जी, मन से बैठना, मन से सेवा पूजा, मन लगाकर, ये हमारी सेवा पूजा की बात नहीं कर रही मैं, जो दुनिया भी करती है उसको भी कहते हैं तरीकत की, दिल मन दे के उसको भक्ति को करना, तरीकत। और फिर आती है हकीकत की बंदगी, जो ईश्वरी सृष्टि ही कर सकती है, और ब्रह्म सृष्टि भी शरीयत, तरीकत, हकीकत से होते हुए मारिफत में पहुंचती है। ईश्वरी सृष्टि हकीकत तक रुक जाती है क्योंकि वो मारिफत तक पहुंच नहीं पाती, मारिफत के भेदों को जान नहीं पाती, जो पिया जी ने हमारे लिए रखा है। कहते हैं विरहा की राह पे कदम तो रखती है पर उस पे चल नहीं पाती। ईश्वरी सृष्टि हमारे लिए उपलब्ध कराया पिया ने मारिफत की राह। हम विरहा पर कदम रखकर आगे चलकर प्रेम की राह को प्राप्त भी कर सकते हैं, उस पे चल भी सकते हैं और पिया जी के हृदय में गहरे भेदों को जान भी सकते हैं और वहीं रहते हैं सुंदर साथ जी। हम हमारा दिल तो अर्श है ही जिसमें धनी रहते हैं अव्यक्त रूप से, पर हम सब सारी आत्म-, आत्माएं भी पिया जी के हृदय में रहती हैं। हम सारी ब्रह्म सृष्टियां, हम हमारी परात्मा भी सुंदर साथ जी उनके हृदय का ही अंग है और हमारी आत्म भी उसी परात्म की प्रतिबिंब स्वरूपा है जो उनके हृदय को एक एक, सोचिए हृदय का एक एक पार्ट, एक एक परात्म बनी हुई है। तो हम उन्हीं की प्रतिबिंब स्वरूपा बनकर यहाँ पर आई हैं सुंदर साथ जी। कमनिया अपनी गरिमा इतनी है, Quran में भी गाई गई महिमा, गुरबानी में भी गाई गई, हर जगह हिंदू, हिंदू पक्ष हो, मुसलमान पक्ष हो, Sikh पक्ष हो, हर जगह गाई गई है। हिंदू मुस्लिम Sikh ईसाई में ब्रह्म सृष्टियों की महिमा को और पर ब्रह्म की महिमा को तो शब्दातीत की महिमा को भी शब्दों में लेकर आया गया, पर जो वाणी में जैसा लिखा गया वहां कहीं वो कहीं और नहीं मिलेगा सुंदर साथ जी। जो जीव सृष्टि के लिए शरीयत और तरीकत मा-, का मार्ग है, हकीकत का ज्ञान संक्षेप में हरफे मुक्तात के रूप में है, ये मुक्तियात के रूप में है। कहते हैं वहां पर, अ, जब Mohammad साहब को दीदार हुए तो नब्बे हजार बातें हुई उनकी, नब्बे हजार हरूफ बोलते हैं जिनको। पहले तीस हजार तो कर्मकांड, यानी पहले जाके इंसान तो बनाओ, इनको इंसानों की तरह बैठना उठना व्यवहार करना सिखाओ, और फिर उसके बाद अल्लाह को माने तो सही। तीस हजार बातें तो शरीयत की, उसके बाद तीस हजार और जो कि शरीयत और तरीकत की तीस हजार, फिर हकीकत और फिर मारिफत की तीस तीस हजार बातें की। और मारिफत के तो खोलने का Quran में उतारी ही नहीं गई सुंदर साथ जी, खोलने का हुक्म ही नहीं दिया गया। कहते हैं वो तो अक्षर की आत्मा यहाँ पर आते ही भूल ही गई, उनको हुक्म ही नहीं था यहाँ पे उनको खोलने का। पहले तीस हजार तो सबको बताए, अगले तीस हजार जो जो पात्र हो उसको बताना, यानी ईश्वरी सृष्टि उसकी पात्र है, जो जो पात्र हो उनको बताना। और अगले तीस हजार बातें तो करके आए हैं उनसे, पर यहाँ खोलने का हुक्म उनके पास नहीं है, क्योंकि वो बातें हम ब्रह्म सृष्टियों के लिए हैं, वो सारी बातें ब्रह्मवाणी में उतारी गई हैं। तो पता लगा ना सुंदर साथ जी कितनी विशेष हमारी ब्रह्मवाणी, हमारे पिया जी का वांगमय कलेवर है, जो केवल जिस, जिस पर असली अधिकार हमारा है, उसके गहरे भेदों को जानने का अधिकार हमें दिया हुआ है। समय तो निकालें सुंदर साथ जी, कितनी मीठी वाणी हमारे लिए लेकर आए हैं धनी जी, जिनके भेद अल्लाह ताला के अतिरिक्त और कोई नहीं जानता। लास्ट वाले थर्टी थाउजेंड हैं जो मारिफत के शब्द Mohammad साहब की जुबान पर इसलिए नहीं चढ़ सके, अरब में उसे ग्रहण करने वाला ही कोई नहीं था। एक चौपाई में मैंने पढ़ा था, स्वामी जी ने लिखा है कि अक्षर की आत्मा उसको भूल ही गई, उसको बोल ही नहीं पाई, क्योंकि फ-, आत्मा उनकी भी फरामोशी में है। सुंदर साथ जी, महामती कहे हैं साथ जी, यहाँ लो ईसा का इलम। ईसा किनको कहते हैं? श्यामा जी देवचंद्र जी को ईसा कहते हैं। श्री महामती जी कहते हैं हे साथ जी, ये बहुत प्यारा लगता है, हमेशा सुंदर साथ को संबोधित करते हैं। किसी जीव सृष्टि, ईश्वरी सृष्टि, किसी को संबोधन नहीं होता, अपने सुंदर साथ, अपनी ब्रह्म सृष्टि, अपनी अंगनाओं को संबोधन होता है सुंदर साथ जी। और इनके डीप मीनिंग्स ले भी सुंदर साथ सकते हैं, जो उनके अंग हैं, जो सुनेंगे भी बहुत, पर लेगा कौन और उतारेगा कौन। हालांकि तो इसको सुनने की क्षमता रखना भी बहुत बड़ी बात है। वो जीव भी धन्य है, ब्रह्म सृष्टियों के वो जीव भी धन्य हैं, जीव सृष्टियों के जीव भी धन्य हैं, ईश्वरी सृष्टियों के जीव भी धन्य हैं, जो इस वाणी को सुन पाते हैं, क्योंकि इसको सुनने का बल भी हर एक के पास नहीं है। और फिर सुनकर उसको समझना, आत्मचिंतन करना और जीवन में उतार लेना तो केवल ब्रह्म सृष्टि कर सकती है। मेड़ता तक ध्यान दीजिएगा, मेड़ते में है अभी, मेड़ता तक सदगुरु ईसा, इहा लो, इहा लो, किहा लो, मेड़ता तक सुंदर साथ जी, मेड़ता तक सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के Taartam ज्ञान यानी कि Ved पक्ष के द्वारा जागनी होती रही। यहाँ लो तो ये जागनी होती रही। अब Mohammad को मिल चला, अब Mohammad साहब के द्वारा लाया हुआ कलमा यानी Quran पक्ष का ज्ञान कहो एक दीन आदम भी श्री जी के स्वरूप में स्थित हो गया है। अब संपूर्ण मानव जाति को Ved कतेब की साक्षी द्वारा एक सत्य धर्म का ज्ञान प्राप्त होगा, जिसका वर्णन महामती जी कहते हैं मैं करने जा रहा हूँ। प्रकरण 33 चौपाई 1556। धनी जी की मेहर इतनी धीरे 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 चलते चलते भी इतनी चौपाइयां हो गई। शुक्र है पिया जी आपकी मेहर और सतगुरु का आशीर्वाद, स्वामी जी का कोटान कोट आभार इस सुंदर टीका के लिए। अब कतेब की बातें भी शुरू हो चुकी हैं। सुंदर साथ जी, अगला प्रकरण कतेब की पूंजी शुरू करने से पहले मैं कहीं जाना चाहूंगी, जो कि बीतक साहब से भी रिलेटेड हैं, जो कि श्री Krishna त्रिधा लीला से भी रिलेटेड हैं, जो बीतक साहब का ही एक भाग है। आइए सुंदर साथ जी चलते हैं। बहुत बहुत, क्योंकि इसको लेना बहुत जरूरी है सुंदर साथ जी। आइए चलते हैं। एक नया ही रंग पिया देने वाले हैं इसमें, ऐसा लगता है। ये देखिएगा, बिरहा की बात हो रही थी ना सुंदर साथ जी, इसमें रास ग्रंथ में दो प्रकार का विरहा, क्योंकि अब सिंधी की बात उनमें हो चुकी है, सिंधी का हमने पढ़ लिया था और जो थोड़ा सा पार्ट बचा है वो हम सिंधी में ही पढ़ेंगे। अब जो बीतक साहब से रिलेटेड श्री Krishna त्रिधा जी लीला से रिलेटेड जो बात है ना, वो हम करेंगे। मेरे दिल में आया करता था, क्या गोपियों ने इतना विरहा किया, क्या प्रतिबिंब की लीला का कोई औचित्य ही नहीं है हमारे लिए? जो काल माया में, ध्यान से सुनिएगा, श्री Krishna त्रिधा लीला की तैयारी सब सुंदर साथ कर रहे हैं और इतना डूब के कर रहे हैं कि मैं तो बहुत पीछे रह चुकी हूँ सुंदर साथ जी आपसे। क्या प्रतिबिंब लीला का कोई औचित्य नहीं है सुंदर साथ जी? हम तो थे ही नहीं, हमारे धनी भी नहीं थे, उनका आवेश भी नहीं था। कौन से प्रतिबिंब लीला की बात हो रही है? जो कि हमने महारास खेली योग माया में, हम तो परम धाम वापस चले गए, पर प्रतिबिंब लीला यहाँ पर काल माया में शुरू हो गई। वहां पे ना तो पिया का आवेश आया, ना हम ब्रह्म सृष्टियां आई, ना ही धनी का इवन की जोश भी नहीं आया, यहाँ तक कि अक्षर ब्रह्म की आत्मा भी परम धाम जा चुकी है। तो मैं सोचती थी ब्रह्मवाणी में प्रतिबिंब लीला का वर्णन कहीं नहीं किया गया, श्रीमद् भागवत में किया गया। तो क्या प्रतिबिंब लीला का कोई औचित्य नहीं है हमारे लिए? इतना विरह किया उसमें गोपियों ने। और आज लिख भी लीजिएगा कि सौ वर्षों का ही विरहा रहा। आज ही ब्रह्मवाणी में लिखा हुआ, स्वामी जी के टीका में उनके शब्दों में लिखा हुआ वो मिल चुका है। तो उसको एक सौ बारह की जगह सौ वर्ष जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि राधा जी की उम्र ऑलरेडी थोड़ी सी ज्यादा थी और वो Krishna जी से पहले तन भी छोड़ के चली गई थी, तो इसलिए एक सौ बारह नहीं सौ वर्ष, थोड़े वर्ष कम रहा। रास बिहारी जी का आवेश राधा जी में स्थित हो चुका था और वह पहले ही तन छोड़ के चली गई थी, तो रास बिहारी जी का आवेश तभी वापस चला गया। सौ वर्ष का विरहा रहा। अब ये बताइएगा इस लीला का क्या औचित्य है? क्या कहीं पे ब्रह्मवाणी में प्रतिबिंब लीला का वर्णन आया हुआ है? जी हाँ, आज ही मिला। सुबह सुबह मैं एक चौपाई पढ़ रही थी और इतना गहराई से, यदि किसी ने, मैंने श्रीमद् भागवत नहीं पढ़ी हुई, यदि किसी ने प्रतिबिंब लीला में उन गोपियों ने जिनमें Ved ऋचाएं हुआ करती थी, कैसा विरहा उन्होंने किया है, जैसा हमने अंतर ध्यान के समय किया है। सुंदर साथ जी, उनका षट ऋतुओं का विरहा सुन लेना आप, कि मैं केवल चुनिंदा चौपाइयां पढ़ूंगी, आप उस विरहा को महसूस कर सकते हैं कि हमने क्या किया होगा। और हमें उन प्रतिबिंब की गोपियों के विरहा को सुनकर, उसको पढ़कर, उसको चितवन से देखकर शर्म आ जाएगी कि हमसे तो Ved ऋचाएं अच्छी थी जिन्होंने इतना विरहा कर लिया और आज हम क्या कर रहे हैं। आइए चलते हैं, बहुत चुनिंदा, शायद Rajji यही चाहते हैं पूरा पूरा, क्योंकि इतनी धीमे चलते चलते पता नहीं कब उनके चौदह अंग हो पाएंगे, पर धनी ने मेहर सागर के माध्यम से पूरे सागरों में झिलाया और अब ये विरहा के माध्यम से पूरी खटरुति में झिलाने वाले हैं, ऐसा लगता है, क्योंकि सुंदर साथ पीछे नहीं रहेंगे, वो जरूर पूरा पढ़ लेंगे। मैं एक पढ़ूंगी तो वो, वो पूरा प्रकरण का मंथन कर लेंगे। आइए चलते हैं स्वामी जी के टीका, जो जान डाल देता है ना सुंदर साजी, जो प्राण फूंक देता है, ऐसा वो टीका है। आइए उनके मुख, ऐसे लगेगा कि उनके मुखार बिंद से जैसे हमारे कानों में रस घुल रहा। मुझे पढ़ते हुए ऐसे लगा स्वामी जी मेरे पास, मेरे हृदय में बैठे हुए मुझे सुना रहे हो। इनको बिल्कुल वैसे ही कोशिश कीजिएगा, क्योंकि खटरुति में एक बहुत स्पेशल बात स्वामी जी ने कही। इस बार जब हम पन्ना जी गए थे तो उन्होंने कहा कि ज्ञान से डायरेक्ट प्रेम को कैसे, डायरेक्ट प्रेम भी नहीं, आनंद को कैसे पाया जा सकता है। हम कहते हैं ज्ञान आता है, उसके बाद क्या होता है सुंदर साथ जी, ईमान आता है, फिर समर्पण आता है, फिर उसके बाद विरहा आता है, फिर प्रेम आता है, फिर आनंद आता है। वो बोलते हैं सारी सीढ़ियों को छोड़ो, ये बताओ ज्ञान से डायरेक्ट आनंद को कैसे पाया जा सकता है, क्योंकि अब हमें शॉर्टकट्स देने पड़ेंगे सुंदर साथ जी, हम बहुत लेट हो रहे हैं। तो उन्होंने बहुत सुंदर बात बताई, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, खटरुति में आए हैं तो जरूर बताना चाहूंगी, बहुत चुनिंदा चौपाइयां हैं, बाकी आप खुद पढ़िएगा। कहते हैं इंद्रावती जी ने खटरुति को जब उनके धाम हृदय में वो उतरनी शुरू हुई, उन्होंने लिखवाना, बोलना, उच्चारण करना शुरू किया। विरहा क्या था कि मेरे सतगुरु मेरे से अलग कैसे हो गए। उनके पहले ऐसा विरहा किसी ने नहीं किया था, उनके पहले उनके बाद आज तक ऐसा विरहा कभी किसी ने नहीं किया। इंद्रावती के पास कोई रास्ता नहीं था, उसने चट्टाने तोड़ तोड़ के रास्ता खुद बनाया है, उसको तो पता भी नहीं था विरहा होता क्या है। उन्होंने वो सांचा बनाने में कितनी मेहनत लगती है सुंदर साथ जी, उन्होंने विरहा का सांचा अपने जीवन से खुद बनाया है, अपनी जो उनकी राह रही कितनी मुश्किल रही, सोचिए जो सांचा पहले कभी देखा ही नहीं दुनिया में, किसी को पता ही नहीं ये होता क्या है, वो सांचा इंद्रावती जी ने बनाया। कहते तुमको बनाना नहीं है, तुमको ढलना है उस सांचे में, बस तुमको स्वयं का अस्तित्व उस सांचे के जैसा बनाना है कि उसमें ढल जाओ। इंद्रावती ने वो मेक कर दिया है, मेकिंग ऑफ सांचा इज डन ऑलरेडी। अपने को ढाल तो सकते हो। मैंने पूछा उनसे कैसे ढालें स्वामी जी, हमें कुछ नहीं पता, स्क्रैच से बताइए कैसे करना है, शुरू से बताइए। तो उन्होंने कहा जब खटरुति का टीका मैंने किया, मैंने देवचंद्र जी को नहीं देखा, मैं कैसे इंद्रावती सा विरहा करके, मैं कैसे उसको फील करूं कि मुझे इंद्रावती जैसा विरहा मेरे दिल में मुझे महसूस हो और ये टीका मैं कर दूं। ये भावना जब टीका के पीछे होती है तो उसमें कैसा विरहा आता है। सुंदर साथ जी, उन्होंने कहा मैंने अपने सतगुरु को देखा है, जब मेरे सतगुरु ने तन छोड़ा, जब मेरे सतगुरु सरकार श्री ने तन छोड़ा, मैं कौन सी परिस्थितियों से गुजरा, मेरे साथ क्या-क्या बीती, मैंने उनके विरहा को कैसे सहन किया, मैंने इंद्रावती के सांचे में ढलने का प्रयास इस प्रकार किया। तो बिना उसको महसूस किए यदि हम टीका को पढ़ेंगे तो हम पे, जैसे रास की प्री रिक्विजिट क्या है, शरीर से और जीव से उच्च अवस्था में उठकर उसको पढ़ना पड़ेगा। सिंधी की प्री रिक्विजिट क्या है, माया की कोई बात नहीं करनी, पूरा ऊपर उठकर फिर सिंधी में प्रवेश करना पड़ेगा। तो खटरुति की प्री रिक्विजिट क्या है सुंदर साथ जी, इंद्रावती के सांचे में ढल के विरहा करना पड़ेगा, तब ये हमारे अंदर उतरेगी। नहीं तो ये छह ऋ-, ऋतुएं हमारे लिए कहीं हम परिहास का पात्र ना बन जाएं उनको पढ़ते पढ़ते। तो इसलिए मैंने ये आपको बताया, क्योंकि खटरुति में जो विरहा हुआ है ना, वो एक विरहन नार ही समझ सकती है, जिसको एक एक पल काटने को दौड़ रहा है अपने प्रियतम के बिना। आइए सुंदर साथ जी, अब चलते हैं प्रतिबिंब की उस लीला। ये कौन सी बात हो रही है? अब ये जो चौथे प्रकार का विरहा जो हमने छोड़ दिया था ना बीच में, अब ये वहां तक चल रहे हैं, ये प्रतिबिंब की गोपियों तक पहुंच चुके हैं सुंदर साथ जी। चौथे प्रकार का विरहा कौन सा विरहा था आपको याद है ना? प्रथम रास में पूरी नींद में, दूसरा विरहा अर्ध नींद अर्ध जागृति, वो भी रास किताब में ही दिया गया। पहला ब्रज का था, दूसरा रास का था, पर कवर दोनों को ही रास में किया गया। उसके बाद कौन सा विरहा था? प्रकाश गुजराती, प्रकाश हिंदुस्तानी में जब उनको दर्शन होने वाले हैं, यानी कि सुंदर साथ जी श्वास भी छोड़ियो संग, उस समय जब उनको दर्शन हो चुके हैं और वो कह रहे हैं कि मैं कैसे, मैंने उनको पहचाना नहीं अपने सतगुरु को, वो पश्चाताप रूपी विरहा के आंसू उनके गालों पे ढुलक ढुलक आते हैं बार बार। ये हुआ तीसरी प्रकार का विरहा। चौथी प्रकार का विरहा कौन सा था सुंदर साथ जी बताएंगे। चौथी प्रकार का विरहा कौन सा था? विक्रम संवत कहाँ पे था? और मुझे क्षमा भी पी-, कीजिएगा सुंदर साथ जी, जो प्रश्न के लिए आपने हैंड रेज किया है मैं केवल वही प्रश्न पूछूंगी, उसमें और ऐड नहीं करूंगी, तो आप खुल के हैंड रेज कीजिएगा, डरने की कोई जरूरत नहीं है। यदि दूसरा प्रश्न पूछूंगी तो उसके लिए फिर से हैंड रेज करवाए जाएंगे। सुनीता सिंगल दीदी प्रणाम जी।
जी।
प्रणाम जी दीदी। जब मेराज ठाकुर जब अरब से आए थे
जी।
सत्रह सौ आठ में, और जब देवचंद्र जी ने मुंह फेर लिया था तो चार साल का ही हुआ।
जी, 1708 से 1712 तक का ये विरहा था, चौथी प्रकार का विरहा, अति सुंदर।
बारह तक।
और इसमें भी सुंदर साथ जी 8 से 12 तक का बहुत डीप में जब आप पढ़ेंगे इनको, 8 से 12 तक का वर्णन ज्यादा नहीं किया हुआ, 10 से 12 का वर्णन ज्यादा किया है, क्योंकि 1708 से 1710 तक तो वो जामनगर में ही थे, बहुत दूर नहीं थे, दूर जरूर थे, मिलने नहीं जा पा रहे थे, पर वो विदेश में नहीं कहा गया। जब चले जाते हैं कहाँ पे, कला जी के पास नौकरी करने धरोल चले जाते हैं ना, 1710 से 1712 के बीच का वर्णन ज्यादा किया गया है इसमें। अब पांचवी प्रकार का जो विरहा है ना, चौथी नहीं पांचवी प्रकार का जो विरहा है वो कब है सुंदर साथ जी, 1712 से 14 तक का विरहा, जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं, जो बीतक साहब से Krishna त्रिधा लीला से भी रिलेटेड है। 1712 से 14 का समय कौन सा है? विक्रम संवत 1712 में देवचंद्र जी तन छोड़ चुके हैं, उन्होंने तन छोड़ दिया है। अब कैसा विरहा वो कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रही थी, क्योंकि स्वामी जी ने लिखा ब्रज लीला के रूपक के माध्यम से इसको बताया गया है। कौन सा ब्रज लीला का रूपक? धनी ने, उनके सतगुरु ने तन छोड़ दिया, आत्म विरहा कर रही है, मेरे सतगुरु चले गए, हालांकि उनको तो पूरी पहचान भी नहीं है कि उनके अंदर था कौन। तो ब्रज लीला के रूपक के माध्यम से ये कैसे कर रहे हैं, वो बहुत दिन तक चलता रहा है, समझ में नहीं आ रहा था, पर फाइनली ऐसा हुआ कि पिया जी ने उसको, स्वामी जी के टीका ने उसको सब कुछ लिखा है सुंदर साथ जी, बस कड़ी से कड़ी जोड़नी पड़ती है। तो श्री Krishna त्रिधा लीला में जैसे जंजीरा मुसाफ की जुड़ती चली गई, मेरे सतगुरु के चरणों के प्रताप से ये भी जुड़ चुकी है। आइए हम सब इनको समझते हैं। शायद यही कारण रहा कि श्री Krishna त्रिधा लीला की सहयोगिता हो नहीं पाई थी, वो अब हो रही है और और डूब रहे हैं सुंदर साथ। आइए चलते हैं सुंदर साथ जी। रास ग्रंथ में दो प्रकार का, ब्रज से रास में जाने के समय बावन दिन, बावनवें दिन का सुंदर साथ जी जो विरहा था, दूसरे प्रकार का अर्ध निद्रा अर्ध जागृति का। एक बात ध्यान से पढ़िएगा, प्रकाश गुजराती प्रकाश हिंदुस्तानी का हपसे में जागृत होने के पश्चात इंद्रावती जी की आत्मा के द्वारा किया गया। इसमें धनी श्री देवचंद्र जी के तन में विराजमान धाम धनी को ना पहचान पाने का घोर प्रायश्चित है।
षट ऋतु में दो प्रकार का, इसको ध्यान से पढ़िएगा। पहला विरहा उस समय का जब श्री मिहिर राज नौतनपुरी में दो वर्ष, कला जी के पास दो वर्ष रहे थे। ना तो सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी उन्हें बुला सके, ना मिहिर राज उनके पास जा सके। इस कठिन घड़ी में श्री मिहिर राज का हृदय विरहा की अग्नि में तड़पता रहा, जिसका चित्रण एक से आठ प्रकरण में किया गया है। दूसरे प्रकार के विरहा में बी वेरी अटेंटिव, उस अवस्था का वर्णन है जब सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी का अंतर ध्यान हो चुका है और वो श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान भी हो चुके हैं, किंतु उन्हें कोई भी पूर्ण रूप से पहचान नहीं पा रहा। कोई तो क्या पहचानेगा, इंद्रावती जी को स्वयं भी पता नहीं कि आवेश रूप से, आवेश स्वरूप से उनके ही अंदर पधार चुके हैं पिया जी। कुछ सुंदर साथ की आस्था गादी पर बैठे हुए बिहारी जी के ऊपर है। ऐसी अवस्था में ब्रज, ये बहुत इंपॉर्टेंट था जो लेकर, ये तीन शब्द लेकर गए वहां तक सुंदर साथ जी, क्योंकि सुंदर साथ उनको पहचान नहीं पा रहा, ये सब लिखा हुआ है। ये विरहा यही बताता है कि ज्ञान के उजाले में अपने प्रियतम का स्वरूप खो-, खोजना चाहिए, ना कि बालबाई की कृपा से गादी पर बैठाए गए बिहारी जी महाराज के अंदर। सुंदर साथ पहचान नहीं पा रहा, इससे विरहा का लेना देना क्या है, ये समझ में नहीं आ रहा था। ये देखिए, ऐसी अवस्था में ब्रज लीला के रूपक के माध्यम से दृष्टांत रूप में विरहा की अवस्थाओं का चित्रण किया गया है। ये कौन सा रूपक है ब्रज लीला का जो यहाँ आ गया है? जब धनी श्री देवचंद्र जी ने तन छोड़ा तो ब्रज लीला का इसमें क्या अर्थ बना? आइए सुंदर साथ जी वहां लेकर चलते हैं। मुझे क्षमा कीजिएगा, ये प्रसंग दो तीन दिन तक भी चल सकता है या जब तक धनी चाहे, मैं नहीं जानती। अथ बारे मास आ चुके हैं हम श्री खटरुति के नौवें प्रकरण पे। अथ बारे मास सरद रुत राग म-, मलार। पहले तो सारा सबका बताते हैं, अब ये अथ बारह मास, ध्यान से एक एक शब्द पे ध्यान दीजिएगा। अब बारह मास शरद ऋतु भादो क्वार, दूसरे प्रकार का यहाँ पे आ गया सुंदर साथ जी, वो दूसरे प्रकार का विरहा जो खटरुति का दूसरे प्रकार का विरहा है। वैसे पांचवा है पर खटरुति का दूसरा, दूसरे प्रकार का ये विरहा रूपक अलंकार, कौन सा? ब्रज के रूपक के, सारी कड़ी से कड़ी जुड़ चुकी है सुंदर साथ जी, अलंकार के रूप में वर्णित है। इसमें कुल सात प्रकरण है इस विरहा के, मतलब आगे सात प्रकरण आएंगे। प्रत्येक प्रकरण की प्रत्येक चौपाई के अंत में हो श्याम पियू पियू करी रे पुकारूं। Rajji कहते हैं तुम वाणी पढ़ती नहीं हो ना, तुम कहती हो कि मैंने वाणी नहीं पढ़ी, मैंने वाणी नहीं, इतनी धीरे धीरे चल रहे हो, तो वो बीच में ऐसा कुछ ले आते हैं कि सागर भी हो जाते हैं। अब लगता है खटरुति भी इसी प्रकार सुंदर साथ जी सेवन डेज से ये खटरुति ही चल रही हैं, खटरुति ही खटरुति, और साथ ही वो प्रकरण भी हैं, और अंत में वो वो पता लगता है जो बहुत सुंदर है, जो ये सिद्ध करता है हो श्याम पियू पियू करी रे पुकारू, प्रत्येक चौपाई के अंत में आ जाता है, जो ये सिद्ध करता है कि इसमें अपने प्रियतम श्याम को पुकारा है। किंतु श्याम है कौन? संस्कृत भाषा में सारे अर्थ लिख दिए मेरे स्वामी जी ने। श्याम के निम्नलिखित अर्थ मुख्य हैं: श्री Krishna, अक्षय वट वृक्ष, काला बादल, कोयल, सेंधा नमक, काली मिर्च, तमाल का वृक्ष, भौरा, एक प्राचीन देश, इतने सारे अर्थ श्याम के होते हैं। किंतु यहाँ पर श्याम शब्द का यथार्थ अर्थ है किशोरावस्था का वो अति सुंदर स्वरूप जो लालिमा भरे मुखार बिंद वाला हो। इसी प्रकार श्याम का अर्थ काला नहीं होता सुंदर साथ जी, सांवला भी नहीं होता, अति सुंदर स्वरूप जो लालिमा भरे मुखार बिंद वाला हो। इसी प्रकार तप्त कंचन वर्ण आभासा श्यामा इति उच्यते, अर्थात तपाए हुए कंचन के समान लाल गहरी गुलाबी आभा वाली किशोरी कन्या को श्यामा कहते हैं। संस्कृत, इसको थोड़ा जल्दी से पढ़ूंगी। संस्कृत साहित्य में श्री Krishna, राम, विष्णु आदि के लिए श्याम तथा सीता आदि के लिए श्यामा शब्द का प्रयोग किया गया है, उसकी साक्षियां भी दी गई हैं। तत्र कमल पत्राक्षय श्यामो निरुपमो महान उवाच रामस्तम सूतम पितुराख्याहि मामिति। वाल्मीकि रामायण अयोध्या उनमें से लिखा गया, जब कमल नयन श्याम सुंदर उपमा रहित महापुरुष श्री राम, उनको भी श्याम करके कहा गया। उन्होंने सुमंत्र से कहा आप पिताजी को मेरे आगमन की सूचना दे दीजिए। इसी प्रकार और बहुत सारे उदाहरण दिए गए कि उनको भी राम, भगवान राम को भी श्यामा जी, श्यामा श्याम करके कहा गया, द्रौपदी को भी श्यामा कहा गया, यहाँ पर सीता जी को भी, सीता जी के बारे में भी श्यामा कहा गया। इस प्रकार के ये सारे उदाहरण लिखे गए। पर हमारी वाणी पे आते हैं। श्री Rajji के लिए Taartam वाणी में श्याम शब्द का प्रयोग मुख्यतः श्री Rajji के लिए किया गया, जैसे मूल वतन धनिये बताइया जित साथ श्यामा जी श्याम, चर्चा सुने वतन की जित साथ श्यामा जी श्याम। सुंदर स्वरूप श्याम श्यामा जी को फेर फेर जाऊं बलिहारी, खिलवत खाना अर्स का बैठ, बैठे बीच तखत श्यामा श्याम। प्रेम अरस परस श्यामा श्याम, सैया वतन धनी धाम। उपरोक्त समीक्षा के आधार पे कुछ स्पष्ट करने का प्रयास कर रहे हैं सुंदर साथ जी। ये बात स्पष्ट रूप से कही जा सकती है, षट्ऋतु की वाणी में जहां कहीं भी श्याम शब्द का प्रयोग हुआ है वो मात्र श्री Rajji के लिए हुआ है, रूपक अलंकार के रूप में। बहुत ध्यान दीजिएगा, घटनाक्रम में बहुत ब्यूटीफुली बीतक साहब और प्रतिबिंब लीला को जोड़ दिया गया है सुंदर साथ जी यहाँ पे। I never ever could imagine कि ऐसा भी हो सकता है। रूपक अलंकार के रूप में घटनाक्रम में कहीं श्री देवचंद्र जी का वर्णन है तो कहीं श्री Krishna जी का। कौन से श्री Krishna जी का जिसमें धनी का आवेश भी नहीं है, प्रतिबिंब लीला के रास बिहारी का आवेश जिनमें है, प्रतिबिंब लीला में रास बिहारी जी का आवेश जिनमें है, यानी कि दूसरे दिन की लीला जब शुरू हो जाती है ग्यारह दिन की, और उनमें भी चार दिन की लीला जिसमें विरहा दिखाया गया है, प्रतिबिंब की सखियों का विरहा, ये वो वाले Krishna जी हैं। यहाँ विशेष ध्यान देने योग्य तथ्य है कि अक्षरातीत ने मात्र ग्यारह वर्ष बावन दिन तक ही ब्रज में श्री Krishna जी के तन में लीला की थी। गोकुल तथा मथुरा में ग्यारह दिन की लीला करने वाले श्री Krishna जी को बहुत ध्यान दीजिए, हम Krishna जी को छोड़ देते हैं, यहाँ खटरुति की आधी वाणी में प्रतिबिंब के श्री Krishna जी को भी कवर कर लिया गया है। सुंदर साथ जी, छोड़ा नहीं जा सकता ब्रज और रास की लीलाओं को। कौन कौन से अंग में छोड़ देंगे, कौन कौन सी किताब में, कौन कौन से ग्रंथ में छोड़ देंगे सुंदर साथ जी। श्री Krishna जी को ही खटरुति की वाणी में रूपक अलंकार के माध्यम से दर्शाया गया। उन Ved ऋचाओं के विरहा का भी वर्णन यहाँ बहुत, जितना वर्णन इंद्रावती जी के विरहा का किया गया है उतना वर्णन उनका कर दिया गया है खटरुति के माध्यम से। उनमें भी छुपा हुआ इंद्रावती का विरहा कैसे कोऑर्डिनेट और कैसे उनको आपस में वो किया, मिलाया है ना, इट्स सो ब्यूटीफुल सुंदर साथ जी, क्योंकि उनके द्वारा क्यों दर्शाया गया, विरहा की घटनाओं को दर्शाना है। सर्वमान्य तथ्य है प्रतिभासिकी यानी प्रतिबिंब लीला में श्री Krishna जी के तन में ना तो अक्षर की आत्मा थी ना अक्षरातीत का आवेश, उसमें योग माया के श्री Krishna जी की आवेश शक्ति थी। कौन से श्री Krishna कहा गया?
रास बिहारी जी की आवेश शक्ति थी, जिनके विरहा में गोपियां, यहाँ लिखा है सुंदर साथ जी, सौ वर्षों तक तड़पती रही, तो सौ वर्ष उनको ठीक कर लीजिएगा। याही विरहा में छोड़ी देह, सो पहुंची जहां स्वरूप स्नेह। इनको सजाया नहीं जा सका, ये सुबह सुबह ही प्राप्त हुआ है सुंदर साथ जी, इसलिए सुंदर साथ जी को बताया भी नहीं जा सका कि इनको सजाना है। विरहा की उन्हीं घटनाओं के दृष्टांत से श्री इंद्रावती जी ने अपने धाम धनी को पुकारा है। कौन सी घटनाएं? जो प्रतिबिंब की लीला की घटनाएं हैं, जो श्री देवचंद्र जी के अंदर लीला करते हैं तथा पुनः अपने धाम धनी, कौन धाम धनी? जो पहले देवचंद्र जी के अंदर लीला करते हैं आवेश स्वरूप, पुनः श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान हो जाते हैं। यह बात सातवें प्रकरण की अंतिम चौपाई सत्रहवीं में कही गई है और वो चौपाई ये है, सखियो मारो जीव जीवन माहे भलियो, अमे माया ग्रही तोहे ते पल न टलियो, ए वालो अम विना कोने ना क-, कोणे ना कलियो, इंद्रावती कहे अमारो अमने मलियो, हो श्याम पियू पियू करी रे पुकारूं, हो श्याम पियू पियू करी रे पुकारूं। खटरुति के इन कथनों को सुनकर ही बिहारी जी नाराज हुए थे। ये वो कथन थे सुंदर साथ जी। इंद्रावती कहे अमारो अमने मलियो, मुझे तो मिल गए जो हमारे थे, हमको तो मिल गए। कि इंद्रावती के अंदर अक्षरातीत कैसे विराजमान हो सकते हैं, वो कोणे ना कलियो, हम बिना वो कुछ नहीं है, हमें अकेले नहीं छोड़ेंगे। जबकि गादी पर तो कहते मैं विराजमान हूँ। विरहा के उन अनमोल क्षणों को खट ऋतु में, षट ऋतु में श्री इंद्रावती जी के शब्दों में इस प्रकार प्रस्तुत किया गया है। पियूजी तमे सरदनी रुते रे सिधाव्या, हारे मारा अंगड़ा मा विरहा वन वाव्या, ए वन खिण खिण कूपलियो मूके, हारे मारू तेम तेम तनडू सूके, हो श्याम पियू पियू करी रे पुकारूं। मेरे प्राण वल्लभ आप शरद ऋतु में धाम पधारे, जिससे मेरे अंग अंग में विरहा का ये भयानक वन उगाया है। अब तो इस विरहा रूपी वन के वृक्षों से जैसे जैसे कोंपलें पल पल निकल रही हैं, वैसे वैसे मेरा शरीर सूख सूख कर कांटा होता जा रहा है। मैं विरहा के आंसुओं में डूब कर आपको पुकार रही हूँ, आप कब मिलेंगे? आप शरद ऋतु में धाम पधारे। देवचंद्र जी ने जब तन छोड़ा तो वो शरद ऋतु थी, इसलिए शरद ऋतु से यहाँ पे शुरू किया गया है। सुंदर साथ जी कहते हैं अंग अंग में विरहा का वन उगाया है और उन वन के वृक्षों में से कोपलें फूट रही हैं, विरहा की कोपलें फूट रही हैं और जैसे जैसे वो आ रही हैं अंग अंग में शरीर सूखता जा रहा है। ये विरहा की वाणी पढ़नी भी आसान नहीं है सुंदर साथ जी, दिल में लेनी भी आसान नहीं है। सतगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के अंतर ध्यान होने के पश्चात श्री मिहिर Rajji विरहा के शोक में डूब गए। वही क्षण इन चौपाइयों एक से तीन में दर्शाए गए हैं। तो यहाँ पर वो विरहा की पूरी वाणी जरूर जरूर एक एक शब्द को आत्मसात कीजिएगा। इतनी सुंदर पिया की वाणी जरूर पिया लेकर जाना चाह रहे हैं सुंदर साथ जी, उठा ही नहीं जाएगा जब आप इनको मंथन करना शुरू करेंगे। ये देखिए, वाला तमे, मैं सारी नहीं पढ़ रही हूँ सुंदर साथ जी, वाला तमे चालता ते चार दिन, इसमें बहुत विशेष एक बात कही गई है, क्योंकि जब हम खटरुति करेंगे तो इनको पूरा करेंगे, पर मुझे पता है उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप पहले ही उसका पूरा मंथन कर लेंगे। मैं केवल वहां तक ले जाकर आपको छोड़ना चाह रही हूँ। वाला तमे चालता ते चार दिन डा कहया, ये कौन से चार दिन है? गोकुल से मथुरा जाते हुए Krishna जी ने वचन दिया था मैं चार दिन में वापस आ जाऊंगा, चार दिन में वापस आ जाऊंगा। ये वो चार दिनड़ा, यानी कि ये प्रतिबिंब लीला की बात हो रही है सुंदर साथ जी। वाला तमे चालता, जब आप गए थे चार दिनड़ा आपने कहा था हम वापिस आ जाएंगे। हारे अमे एणी रे आसाए जोनी जोई ने रहा, कहते हमें तो उसी की आशा थी, हम तो देखते ही रहे आप वापस कब आओगे। अब इन चार दिनों को भी कहाँ जोड़ दिया गया है। वाला अमे वचन तमारा ग्रया, हम तो, हमने तो आपके वचन पे विश्वास कर लिया, पर आप तो कभी वापिस आए ही नहीं। हवे ते अवध ऊपर दिनड़ा गया, अब तो चार दिन से कहीं ज्यादा समय हो गया, सौ साल तक विरहा किया। कहते वो चार दिन Krishna आपके हुए ही नहीं अभी आज, आज तक। आप तो चार दिन का वचन देकर गए थे मेरे प्रियतम, आपने गोकुल से मथुरा जाते समय मात्र चार दिन में वापस आने का वचन दिया था। इसी आशा के साथ, यानी ये स्वामी जी रूपक नहीं दे रहे हैं, ब्रज का रूपक अलंकार श्री मुखवाणी में चार दिनड़ा लिखा गया है सुंदर साथ जी। इसी आशा के साथ हम सभी गोपियां आपकी बाट देखती रही। हमने तो आपकी बातों पे विश्वास किया, किंतु अब तो चार दिन से अधिक समय बीत गया। मैं पल पल आपकी राह देखते हुए आपको पुकार रही हूँ, आप कब आएंगे। सोचिए उन गोपियों का विरहा भी कितना उच्च कोटि का था कि इंद्रावती जी ने महामती जी ने सात प्रकरण प्रतिबिंब की गोपियों का विरहा यहाँ पे बखान किया। क्यों किया सुंदर साथ जी? What is the reason of doing this? वो तो योग माया में हुआ था, जो हमने किया अंतर ध्यान के समय वो तो योग माया में हुआ था। हम सोचेंगे योग माया के ब्रह्मांड में इतना हो सकता है, यहाँ कहाँ होगा? हमने कौन सा श्रीमद् भागवत को पढ़ा है? पिया ने कवरेज की उसमें यहाँ पे खटरुति में कि इनको देख के शायद हमें शर्म आ जाए कि ये तो काल माया में हुआ था, क्या तुम इस स्थिति तक भी पहुंच पा रही हो? हालांकि मैं भी नहीं था, तुम भी नहीं थी। पार की शक्ति केवल योग माया तक की शक्ति रास बिहारी जी की थी और Ved ऋचाएं भी योग माया में से ही आई थी, पर Ved ऋचाओं ने वो विरहा कर दिखाया। तुम कहाँ ठहर रही हो? कुछ तो सुंदर साजी चोट लगेगी ये पढ़ के। इन प्रतिबिंब की गोपियों के विरहा से ही हम कुछ सीख ले लें। चार दिन देखिए कितने प्यारे बताए यहाँ पे। चार दिन का तात्पर्य है ब्रज रास, यानी के वो चार दिन जो रास बिहारी जी ने भी कहा कि वापिस आएंगे, वो किसके बारे में सूचना देकर जाते जाते चले गए, सूचना देकर गए कि पार ब्रह्म चार दिन के बाद आएगा फिर से। उसमें रास बिहारी तो नहीं होंगे, पर ब्रज पहला दिन, रास दूसरा दिन, तीसरा दिन अरब और चौथा दिन श्री देवचंद्र जी के तन से होने वाली लीला। चार दिन के बाद पांचवें दिन में श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में विराजमान होकर श्री Rajji को लीला करनी है। इसी को ही प्रतिभासिकी यानी प्रतिबिंब की लीला में चार दिन के बाद आने का वचन देना कहा गया है। यानी सात दिन गोकुल, चार दिन मथुरा। कल ही मैं टीम में गई थी, सुंदर साथ ने पूछा था कि हम दूसरा श्री Krishna त्रिधा लीला में दूसरी लीला को सात दिन का मानेंगे या ग्यारह दिन का मानेंगे। तो सुंदर साथ जी वो रही तो पूरे ग्यारह दिन तक, पर लीला उसमें सात दिन रही और चार दिन उसमें विरहा की लीला रही। तो मानेंगे तो उसको ग्यारह दिन का, क्योंकि पहली लीला को भी ग्यारह वर्ष नहीं कहा जाता, ग्यारह वर्ष और बावन दिन कहा जाता है। ग्यारह वर्ष तो मिलन की रही, बावन दिन वियोग की रही। यहाँ भी सात दिन तो मिलन की रही और चार दिन वियोग की रही, इसलिए विरहा की रही। और आगे कितने वर्ष तक विरहा की लीला रही, पर शक्तियां बदल जाने से वो त्रिधा लीला में, तीसरी लीला में प्रवेश कर गई। ये देखिए कहते हैं वो चार दिन का भी बातनी अर्थ स्वामी जी ने यहाँ पे बताया, जो वचन दिया गया था पांचवें दिन आकर इंद्रावती जी में धाम हृदय कर, कर इंद्रावती जी के धाम हृदय में जो लीला श्री Rajji कर रहे हैं, उसी को चार दिन के बाद आने का कहा गया। वाला मारा दिनड़ा आसो ना आव्या, और बहुत सारे भेद सुंदर साथ जी इसमें और भी छुपे हुए हैं, धीरे धीरे इनको करेंगे और फिर पिछली पूरी बीतक दोहरा कर हम आगे चलेंगे, क्योंकि कोई जल्दी नहीं है, भागम भाग नहीं है कि पूरी कवर करनी है, ऐसे करना है। जितना करें उसको हृदय में बसाएं। वाला मारा दिनड़ा आसो ना आव्या, दिल कर रहा है ना खटरुति पढ़ने का सुंदर साथ जी, डूबने का। जैसे जैसे इसमें जाएंगे, इनका मंथन करेंगे, वो विरहा की हल्की सी कोपल जरूर फूटेगी, हम सब के रोम रोम में फूटेगी। धनी करें कि वो फूटे और हम जल्दी से जल्दी उनसे मिल जाएं। क्या पता ये प्रतिबिंब की गोपियां वो प्रेरणा हमें दे जाएं कि तड़पा जाता कैसे है। हारे घेर मेघलियो बारे रे सिधाव्या, हारे वन वेलड़िए संग सोहाव्या, पीयूजी तमे एणे समय वृजड़ी काना आव्या। देखिए ब्रिज का वर्णन आया है, ये इंद्रावती जी का विरहा पहले सात प्रकरण में है, जब वो अपने सतगुरु से मिल नहीं पा रही, या फिर ब्रिज आया है, इसलिए ये चौपाई मैंने हाईलाइट की कि आप ब्रज में क्यों नहीं आते हो। ये किसका कहते दिनड़ा आसो ना आव्या, आश्विन का महीना भी आ गया, बादल भी अपने घर चले गए, मेघलियो बारे रे सिधाव्या, अनेक रंगों की लताएं सुशोभित हो रही हैं, ऐसे मनोहर समय में ब्रज में क्यों नहीं आ रहे। गोपियां भी बारह मासी का विरहा सेम ऐसे ही इंद्रावती जी जैसे बारह मासों का विरहा करती हैं, प्रतिबिंब की गोपियां भी विरहा कर रही हैं। सुंदर साथ जी इंद्रावती जी के विरहा के तो क्या कहने, उसके बाद तो उनको साक्षात धनी के दर्शन हो गए, ये तो तरसती ही रह गई सुंदर साथ जी, इनको काल माया में कोई दर्शन प्राप्त नहीं हुए। गई तो योग माया में समा गई ये गोपियां जहां से आई थी। कहते हैं अनेक रंगों की लताएं शोभित सुशोभित हो रही हैं, क्यों नहीं आ रहे ब्रज में, मैं विरहा में निरंतर आपको पुकार रही हूँ। अब ध्यान देने वाली बात इसमें क्या है, खटरु, खटऋतु की जिन चौपाइयों में व्रज लीला का रूपक वर्णित किया गया है उसमें श्री Krishna का तात्पर्य, यहाँ श्री Krishna लिखा है पर इंद्रावती जी उनको Rajji से ले रही हैं और ब्रज की गोपियों से अर्थ श्री इंद्रावती रूपक के माध्यम से वर्णन किया गया है। इंद्रावती जी एक गोपी हैं जो अपने प्रियतम को पाने के लिए तड़प रही हैं, यानी कि प्रतिबिंब की गोपियों के माध्यम से उनका रूपक लेकर, उनका एग्जाम्पल लेकर भी इंद्रावती जी यहाँ तड़प रही हैं। प्रतिबिंब लीला को भी छोड़ा नहीं गया सुंदर साथ जी।
Taartam ज्ञान के प्रकाश में जब संशय के बादल हट गए तो अटूट आस्था और विश्वास के हृदय रूपी आंगन में विरहा के भावों की नई नई लताएं उगाती हैं। हमने तो लताएं खुशियों की देखी हुई हैं, लताओं को लिपटा हुआ देखा है अपने पेड़ प्रियतम के साथ। विरहा की भी लताएं होती हैं सुंदर साथ जी, जिसकी कोंपलें फूटती हैं और वो उस प्रेम का आगाज होता है, उस प्रेम का एहसास उसके आने की खनक होती है कि जैसे ही ये कोंपलें फूटेंगी, फूल बनेंगी, वो प्रेम हमारे अंदर, वो अक्षरातीत प्रेम का स्वरूप, प्रेम का सागर हमारे अंदर लहराने लगेगा, समा जाएगा। जो वो लताएं उगाती हैं जो अपने प्रियतम को धाम हृदय में बस जाने का निमंत्रण दे रही होती। इस चौपाई का यही मुख्य आशय है। बहुत सुंदर, इतना गहरा, इतना डीप, कौन कहता है हमें नहीं पता विरहा कैसे आए और होता कैसा है। एक एक शब्द को जिसने किया, इंद्रावती जी की आत्म ने, उनके धाम हृदय से ये वाणी उतरी, जिसने किया उनके धाम हृदय से ये अर्थ और भावार्थ उतरे। कम में समझ जाइएगा सुंदर साथ जी इशारा क्या किया जाए। मारा वाला मारा एक बार जुओ। आज पंद्रह मिनट पहले समाप्त करना है सुंदर साथ जी, पंजाब सुंदर साथ के भाव हैं तो मैं सिंधी लेने की बजाय पंद्रह मिनट इन्हीं को कंटिन्यू करती हूँ आपकी आज्ञा से। प्रणाम जी। वाला मारा एक बार जुओ वनडू आवी, हाँ रे चांदलिए जोत चढ़ावी, वेलड़िए वनस्पति रे सुहावी, एणे समय विरहणियों का विलखावी। ओ श्याम पियू पियू करी रे पुकारूं, मेरे जीवन के आधार एक बार तो इस वृंदावन में आकर देखिए, एक बार जुओ वनडू आवी। अति सुंदर चांदलिए जोत चढ़ावी, चंद्रमा की कितनी शीतल चांदनी छिटक रही है। वनस्पतियां देखिए, इस चांदनी में लताओं तथा पेड़ पौधों की शोभा अलौकिक दृष्टिगोचर हो रही है। विरहणी को ये कैसा लग रहा है? इस मनोहर बेला में हम गोपियां आपके विरहा में तड़प रही हैं। हमें विलखाने से क्या मिल रहा है आपको? प्रियतम, मैं पल पल आपको पुकार रही हूँ। इंद्रावती जी उन गोपियों के विरहा को इस समय देख पा रही हैं सुंदर साथ।
प्रतिबिंब की गोपियों ने जो विरहा किया, सोचिए पांचवी प्रकार का जो विरहा उसको समा दिया गया, उसमें क्यों किया गया ये? हम सुंदर साथ के लिए लिखा गया, हम सुंदर साथ को सिखापन दी गई कि तुम ब्रज की लीला से दूर भागती हो, तुम रास की लीला से दूर भागती हो, उसके प्रतिबिंब को भी मैंने इसमें समा दिया है, जिसमें मैं आया भी नहीं था, जिसमें तुम, तुम रूहें भी नहीं थी, जिसमें मेरी श्यामा भी नहीं थी, केवल Ved ऋचाएं और रास बिहारी जी का आवेश था। उसका विरह भी कितना विशेष है सुंदर साथ जी, हम कैसे छोड़ सकते हैं। पिया जिस तन में आए, पिया ने, पिया की शक्ति जिस तन में आई हो, पिया ने जो लीला की हो, कैसे छोड़ा जा सकता है। ब्रज और रास की, इवन की प्रतिबिंब की लीला को भी कैसे छोड़ना, इन गोपियों के विरहा को उनमें भी डूबने को कह रहे हैं कि काल माया में जो विरहा हुआ उसी से कोई सीख ले लो। श्री इंद्रावती जी के धाम हृदय में पूर्णमासी का चंद्रमा अभी अभी आया सुंदर साथ जी, चंद्रमा की चांदनी छिटक रही है, तो कैसे इंद्रावती जी स्वयं से मिला रही हैं। कौन मिला रहा है? ये मेरे सतगुरु मिला रहे हैं कि इंद्रावती जी ने अपनी स्थिति कैसे लिखी है प्रतिबिंब की गोपियों के माध्यम से। ये भावार्थ जो उनके हृदय में उपजे, ये उन्हीं के हृदय में उपज सकते हैं जो इन विरहा की सीढ़ियों को पार कर प्रेम के स्वरूप को अपने अंदर बसा चुका हो। पूर्णमासी का चंद्रमा Taartam ज्ञान जगमगा रहा है और उसकी निर्मल चंद्रिका श्रद्धा विश्वास रूपी लताओं और वृक्षों को और अधिक शोभायमान बना रही है। अति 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 सुंदर। हम कभी ये अर्थ नहीं निकाल सकते सुंदर, कम से कम जो उनके दिल से आए हैं उनको आत्मसात कर सीख लें और चलें पिया की ओर। बहुत देर हो गई है। ऐसे हृदय में कहते जब Taartam ज्ञान जगमगाने लगे अपने हृदय में और उसकी चांदनी से, निर्मल चंद्रिका से श्रद्धा विश्वास पनपने लगे और सुंदर बनने लगे, तो ऐसे हृदय में प्रियतम का सिंहासन भला क्यों नहीं सजेगा? अवश्य सजेगा, सजने वाला है। इसीलिए पिया हमें, क्योंकि जब वो उत्कंठा उपजाते हैं तो वो पूरी होने ही वाली होती है। सुंदर साथ जी, ये पूरा विश्वास रखिएगा। अब मैंने एक दो चौपाइयां ली हैं एक ऋतु की, पर आपने नहीं छोड़नी सुंदर साथ जी।
मैंने पढ़ा है पूरा, पर यहाँ पर पूरा मंथन हम अभी कर नहीं सकते। बीतक साहब चल रही हैं, सिंधी चल रही हैं, दिल तो मेरा बहुत कर रहा है पर समय इजाजत नहीं दे रहा, क्या करूं, ये माया इजाजत नहीं दे रही है करने की अभी। तो आप ना रुकिएगा, आप घर में मंथन जरूर कर लीजिएगा सुंदर साथ जी, जरूर डूबिएगा। हेमंत रुत, अगली रुत, कार्तिक मगसर राग मलार, हेमंत ऋतु कार्तिक मार्गशीर्ष या अगहन। वाला मारा हेमाले थी हेम रुत हाली, ए तो वेरण आवी रे विरहणियों ऊपर चाली। वृजड़ी वीटी, ब्रज की बात आ रही है, हर जगह प्रतिबिंब की गोपियों की बात आ रही है। मैंने सोचा इस बात को सुंदर साथ जी, वाई दिस इज प्रतिबिंब लीला ओनली। पहले मेरे मन में ये संशय भी आया क्योंकि वो प्रश्नोत्तरी अंदर चलती रहनी चाहिए, क्योंकि उस प्रश्न के माध्यम से जो हम देखने का खोजने का जब प्रयास करते हैं, हम नहीं, क्योंकि पिया उपजाते हैं, इस नजरिए से देखो इस चौपाई को कैसी चमकने लगती है वो निर्मल आभा, वो निर्मल चंद्रिका। Taartam ज्ञान की जब पढ़ती है ना सुंदर साथ जी, इस चौपाई को इस नजरिए से, इस दृष्टिकोण से पढ़ के देखो इसमें क्या छुपा हुआ है। तो मेरे दिल में एक संशय आया था, मैं आपसे सब कुछ विदाउट एनी फिल्टर हमेशा से शेयर करती हूँ और करती रहूंगी, और वो भी सतगुरु जी के आदेश से। तो ये आया था कि ये हो सकता है कि रास में जब अंतर ध्यान हुए थे, धनी क्या जरूरत है प्रतिबिंब की गोपियों को कवर करने की, ना उनमें आप हो ना हम हैं, हमें क्या जरूरत है उनसे सीखने की। क्या पता है जब रास में आप अंतर ध्यान हुए थे, क्या ये वहां की बात तो नहीं हो रही है, हमने भी तो विरहा किया था, हमारी बात भी आप कर रहे होंगे जरूर। शुरू शुरू में ये मिला नहीं था तब तक, जब तक मैं पहले पढ़ रही थी। बार बार वृजड़ी वृजड़ी आया ना जब, तब पता लगा ये ब्रज की ही बात हो रही है, ये ब्रज की ही बात हो रही है, ये अंतर ध्यान की बात नहीं हो रही। क्यों? हो सकता है वहां अनुकरण लीला में आया हो, ये भी, ये भी संशय आया उसके बाद। हो सकता है जब हम रास में हो, हमने अनुकरण लीला की तो ब्रज की ही तो की थी, ये उस वृजड़ी की बात हो रही हो। ना ना ना, वहां इतने मौसम नहीं दिखाए गए सुंदर साथ जी। सारे प्रश्नों के उत्तर पिया साथ साथ हृदय में, जैसे ही चार चौपाइयां आए अपने आप ये, ये मैजिक होता है सुंदर साथ जी पिया जी का। वहां तो इतनी ऋतुएं हमने देखी ही नहीं योग माया में, और रात्रि जैसा वहां पे था, वहां पर तो जो विरहा किया जस का तस श्री रास ग्रंथ में उसको वर्णन किया गया। यदि करना होता तो इसका वर्णन रास ग्रंथ में हो सकता था, खटरुति में लाकर क्यों किया। और यहाँ पर वृजड़ी की बात आई, जहां हमने, जहां उन गोपियों ने सारा सीजन्स, सारी ऋतुएं एक वर्ष नहीं सौ वर्ष तक देखी हैं उन्होंने, उसी विरहा में वो तड़पी हैं सुंदर सा। एक बार का वर्णन किया गया, सौ बार किया होगा उन्होंने, और थकती नहीं होंगी, बैठ जाती थी, उसी सड़क भी नहीं बनी होगी तब तो कच्चे रास्ते हुआ करते थे, वहाँ रोज बैठती थी जिस मार्ग से Krishna उनको छोड़कर चले गए थे। ये केवल और केवल हमें चोट देने के लिए कि दिल को चोट लगे कि योग माया की Ved ऋचाएँ कर सकती हैं, तूने क्या किया, तू मेरे लिए कैसे तड़प। Ved ऋचाओं ने तो आज तक उनके प्रियतम को देखा भी नहीं हुआ था, उनको हर ऋतु काट खाने को दौड़ सकती है, तूने तो मुझे देखा है, तू तो मेरे अंग संग रहती है, हम हमेशा से साथ में थे, तुम कैसे भूल सकती हो। तुम्हें इंद्रावती उच्च श्रेणी की लगती हैं, वो महामती हैं, हम उनके जैसा विरहा कैसे कर लेंगे। खटरुति में सुंदर साथ जी इंद्रावती जी का विरहा पहली सात प्रकरणों आठ प्रकरण में दिया गया है। हम ये सोचते हैं हम इंद्रावती थोड़ी बन सकते हैं, तो क्या Ved ऋचाओं से भी गए गुजरे हैं सुंदर साथ जी हम। कितने हाई लेवल का उन्होंने कर दिया, उनको, उनको उठ उठ खाने धाय की स्थिति यहाँ पे हो रही है, हमारी कहाँ हो रही है। हमें क्यों याद नहीं आती अपने प्रियतम की, केवल प्रबोधने के लिए इसी काल माया में हुआ। और वो कोई महामती नहीं है सुंदर साथ जी, यहाँ के जीव कौन सी केवल वेदों ने पहली बार सुरताएँ धारण कर ली हैं, Ved ऋचाओं में आ गई, वो इतना रो रही हैं सुंदर साथ। हम माया को चिपके बैठे हैं, माया को गले लगा के बैठे हैं, कुछ तो शर्म आए इसको पढ़ के। मुझे तो यही लगा कि पिया ये सिर्फ इसीलिए आपने अभी दिया है कि वो विरहा का पुट आ क्यों नहीं रहा अंदर, क्यों दिल नहीं भीग रहा, क्यों वो विरहा के दो आंसुओं से दिल नहीं भीग रहा जो तेरे पास लेकर जाता है, क्यों आप पिघल नहीं रहे धनी जी? क्योंकि विरहा उस, उस धनी उत्तर देते हैं कि पहले इनका विरहा पढ़ लो फिर बोलना सामने क्यों नहीं आ रहे। बड़ी शिकायतों की पोटली है तुम्हारे पास, मेरे सामने क्यों नहीं आता, मेरे स-, मुझे दर्शन क्यों नहीं देते पिया। चितवन में रोज बैठती तो हूँ, चितवन में बैठ के करती क्या हो तुम, या तो तुम सो जाती हो या फिर इधर उधर के ख्याल मन में घूमते रहते। इन गोपियों से पूछो जो कहती हैं मेरा रोम रोम श्याम है, तुम्हारे रोम रोम में कहाँ मैं हूँ।
किस मुख से उठा के, कौन सा मुख उठा के कहेंगे सुंदर साथ जी उनको हम कि मेरे सामने क्यों नहीं आते पिया? इन गोपियों की बराबरी तो कर ले, प्रतिबिंब की सखियों जैसे भी नहीं बन पा रहे हम अभी। कहाँ गोपियों की बात करते हैं, हम ही थे। कहाँ उन गोपियों की बात करते हैं, हम तो प्रतिबिंब की सखियों जैसा भी आचरण नहीं कर पा रहे। ब्रिज को छोड़ा नहीं जा सकता सुंदर साथ जी, वहां से बहुत कुछ ग्रहण करना है। रास को छोड़ा नहीं जा सकता, वहीं का प्रेम वही विरहा नहीं आएगा जब तक नहीं मिलेंगे पिया जी। हम लाख कहते रहे चितवन में नहीं आते नहीं आते, जब तक ये भाव हमारे अंदर नहीं आएंगे कैसे होगा। इंद्रावती जी, महामती जी प्रतिबिंब की सखियों का उदाहरण हमारे, हमारे सामने क्यों रख रही हैं? कोई तो कारण होगा, वो कारण मैं हूं। हर एक सुंदर साथ सोचेगा कि वो कारण मैं हूं जिसके लिए लिखा गया है। शायद ये पढ़ के, ये मंथन करके अंदर से दो आंसू वो टपके सुंदर साथ जी, जिससे ये दिल भीग जाए। कहते हैं मेरे प्रियतम, ये हेमंत ऋतु हमारी वैरी है। कोई ऋतु उनको अच्छी नहीं लग रही है सुंदर साथ जी। हमें तो सब कुछ अच्छा लग रहा है, हमें तो गर्मी भी लगती है, हमें तो ठंड भी लगती है। वो ये नहीं कह रही हमें बड़ी ठंड लग रही है, हमें बड़ी गर्मी लग रही है, हमें एसी चाहिए, पंखा चाहिए, ये नहीं कह रही हैं। वो कहते हैं ये हेमंत ऋतु भी हमारी वैरी है, जो हम विरहा में तड़पती हुई गोपियों के ऊपर प्रहार करने के लिए हिमालय से शीघ्रता पूर्वक आई है। इसने सारे ब्रजमंडल को चारों ओर से घेर लिया है, किंतु आपने तो हमारे पास ना आने की जिद ही पकड़ ली है। कैसे कैसे पुकारती होंगी अपने Krishna को सुंदर साथ जी। ऋतु से भी बात कर रही है कि कब आएंगे मेरे कन्हैया तक, ऋतु ही संदेश पहुंचा दे कि क्यों नहीं आते हैं, ऐसी निष्ठुरता क्यों? आप तुरंत आइए, मैं निरंतर आपकी याद पुकार में खोई हुई हूँ। शीतल हवाओं के झोंके, स्वामी जी लिखते हैं, जब शरीर में तीर की भांति चुभते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे ये ऋतु विरहा के घावों पर नमक छिड़क रही है। यही कारण है, इंद्रावती जी से जोड़ रहे हैं सुंदर साथ जी, हर भावार्थ प्रतिबिंब की गोपियों के विरहा को इंद्रावती जी से जोड़ता हुआ। श्री इंद्रावती जी को ये ऋतु वैरी के समान लगती है, इसलिए वो अपनी पीड़ा व्यक्त करते हुए कहती हैं, मेरे धाम धनी, आप मुझे बिलखते हुए देखकर भी दूर बैठे रहते हैं, आपका ये रूखापन किस लिए? क्या यही आपका पतिपन है? मेरे हृदय में आपके लिए सजा हुआ सिंहासन आपकी बाट देख रहा है और आप रूठे हुए की तरह चुपचाप बैठे रहते हैं, ऐसा क्यों?
क्या आपको मेरी पथराई हुई, ये कौन लिख सकता है? चौपाई में नहीं लिखा हुआ सुंदर साथ जी, ये जिसकी पथराई सूजी आंखें होंगी वही तो लिख सकता है ये। इसको पढ़ने का भी उसी को अधिकार है, इसको अंदर लेने का भी उसी को अधिकार है जिसकी आंखें सूजी हों। सुंदर साथ जी, ये भावार्थ उसने लिखा है जिसकी पथराई और सूजी आंखें हुई होंगी। ऐसे हमारे सतगुरु हैं। कहते हैं क्या आपको मेरी पथराई हुई सूजी आंखों को देखने में आनंद आता है? यदि सचमुच ऐसा है तो आप अक्षरातीत ही क्यों कहलाते हैं? मुझे तो ये पढ़ के ऐसा लगा सुंदर साथ जी, इंद्रावती जी ने प्रतिबिंब की गोपियों के माध्यम से विरहा को दिखाया और भावार्थ में स्वामी जी ने इंद्रावती जी के माध्यम से अपने शब्द लिख दिए। जब वो पुकारते होंगे Rajji को अपनी चितवन में बैठकर, उनकी भी आंखें सूजी और पथराई जरूर होती होंगी, नहीं तो ऐसे शब्द वो लिख नहीं सकते कभी। उनके हृदय कमल से निकले इन शब्दों को प्रणाम, महामती जी की वाणी को प्रणाम, जो हर पल उनकी ओर खींचने के लिए तत्पर है। सुंदर साथ जी, अब और देर ना कीजिए। प्रणाम जी। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी।